तो यार कई लोगों को अपनी डाइट डिज़ाइन करनी नहीं आती कैसे की जाती है, क्योंकि कई लोगों को अपनी Maintenance calories फाइंड ही करना नहीं आता। तो सबसे पहले आपको वो सिखाते हैं कि कैसे फाइंड की जाती हैं Maintenance calories. तो सबसे पहले लेट सपोज आपका वेट 70 केजी है, उसको 2.2 से मल्टीप्लाई करना है आपको। तो जो भी आएगा उस नंबर को 1.4 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको वो protein intake and carb intake ये दोनों आ जाएंगे। अब अगर इनकी calories फाइंड करनी है कि कितनी calories हो जाएंगी टोटल, तो इंटू फोर इंटू फोर कर दें, क्योंकि एक प्रोटीन, एक ग्राम प्रोटीन में चार calories होती हैं। तो इसको मल्टीप्लाई किया 862 calories, अगेन 862 calories. अब अगर फैट इंटेक फाइंड करना है कि टोटल दिन का फैट इंटेक कितना होगा, तो वही 215.6 को चार से डिवाइड कर देंगे तो 53.9 ग्राम्स आ जाएगा। अब ये हमारा फैट इंटेक आया 53.9 ग्राम्स, इसको 9 से मल्टीप्लाई करेंगे तो उसकी ओवरऑल calories आ जाएंगी। तो एक, दो और तीन, इन तीनों को जब ऐड करेंगे तो हमारी Maintenance calories आ जाएगी, हमें कितनी calories पूरे दिन में चाहिए। अब इसके अंदर आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं।